हेलो नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कैरेट क्या है और सोने की शुद्धता को किस प्रकार से मापा जाता है। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और एक बार इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना ताकि आपको आने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलते रहेंगे। अब देखो, सबसे पहला सवाल यह आता है कि कैरेट होता क्या है। यहाँ से आप ध्यान से समझो, सोने की शुद्धता को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक शब्द है कैरेट, यानी सोने की शुद्धता को कैरेट में मापा जाता है। कैरेट का मान जितना अधिक होगा सोना उतना ही शुद्ध होगा और ये पैमाना जीरो से लेकर चौबीस तक होता है, यानी कैरेट को जीरो से लेकर चौबीस तक मापा जाता है। चौबीस कैरेट सोना सबसे शुद्ध होता है। ध्यान से समझो, चौबीस कैरेट सोना 99.9% यानी कि लगभग 100% शुद्ध होता है, इसलिए इसे सबसे शुद्ध सोना माना जाता है। वहीं अगर हम 22 कैरेट की बात करें तो इसमें 91% शुद्ध सोना होता है और 9% अन्य धातुएं इसमें मिलाई जाती है। अब आपके दिमाग में ये सवाल आएगा कि 9% इसमें अन्य धातुएं क्यों मिलाई जाती है। यहाँ से आप ध्यान से समझो, देखो जैसा कि मैंने आपको बताया 24 कैरेट सोना शुद्ध होता है, लेकिन ये काफ़ी मुलायम होता है और इस मुलायम होने की वजह से इससे आभूषण नहीं बनाए जा सकते। इससे आभूषण बनाए जा सकने के लायक बनाने के लिए इसमें चांदी या फिर तांबा मिलाया जाता है, जिससे ये थोड़ा कठोर हो जाता है और इसको आसानी से आभूषणों में डाला जा सकता है। यानी कि सोने को थोड़ा सा मुलायम से कठोर बनाने के लिए इसमें कुछ अन्य धातुएं मिलाई जाती है। इसमें चांदी या तांबा या फिर कोई अन्य धातु मिलाई जाती है, जिससे इसमें कैरेट की मात्रा घट जाती है। यानी कि जो 24 कैरेट शुद्ध सोना था वो 22 कैरेट या 18 कैरेट बच जाता है। अब देखो, आपने कैरेट का नाम जरूर सुना होगा, रत्नों के लिए कैरेट का इस्तेमाल किया जाता है। कैरेट रत्नों के वजन को मापने की एक इकाई भी है। ये कैरेट अलग है और एक कैरेट के का मान एक बटा पाँच ग्राम यानी कि जीरो पॉइंट दो सौ ग्राम के बराबर होता है, तो इसे आप ध्यान रख सकते हो। अब सोने की शुद्धता को किस प्रकार से हम पहचान सकते हैं, यहाँ से आपको ध्यान से रख, ध्यान रखना है, इसको ध्यान से समझना है। देखो, यह एक तिकोना निशान होता है सोने की शुद्धता को मापने का, इसके बारे में अभी मैं आगे बताऊंगा। दूसरा संकेत होता है प्योरिटी को बताता है और तीसरा संकेत छः डिजिट का एक अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है जिसे H U I D number कहते हैं। यहाँ पर आप ध्यान से देख पाओगे, अभी समझो आगे चित्र की सहायता से। यहाँ पर आप देखोगे यह है सोना, ये जो चिन्ह है तिकोना चिन्ह, इसे बी आई एस मार्क कहते हैं, सोने की शुद्धता को दर्शाता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे ये प्योरिटी को दर्शाता है, यानी कि सोना कितने कैरेट है, बाईस कैरेट, अट्ठारह कैरेट या फिर बीस कैरेट। और ये जो छः डिजिट का अल्फा न्यूमेरिक कोड देख पाओगे ये होता है जो सोने की शुद्धता को आप सबसे पहले इन्हें देखिए, तभी आपको पता चलेगा कि सोना कितना शुद्ध है।
तो इनको देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब सवाल ये आता है कि किस कैरेट सोने में कितना प्रतिशत शुद्ध Gold होता है। देखो, अगर सोना 24 कैरेट है तो उसमें लगभग 100% यानी 99.9% शुद्ध सोना होता है। 23 कैरेट Gold में 95.8% शुद्ध सोना होता है। 22 कैरेट में इक्यानवे पॉइंट छः प्रतिशत शुद्ध सोना होता है, बाकी की अन्य धातुएं होती है। और 21% में सत्तासी पॉइंट पाँच और 18 जो कैरेट है उसमें 75% शुद्ध सोना होता है। इसे आप खुद भी निकाल सकते हो, जितना कैरेट दिया हुआ है बटे में 24 करना है और आपको इसको गुणा 100 कर देना है। इससे आप कैरेट में प्रतिशत की मात्रा को आसानी से निकाल पाओगे। अब आपने kdm का नाम भी जरूर सुना होगा, तो इसके बारे में भी अच्छे से समझ लेते हैं। देखो, kdm का मतलब है केडीएम के साथ मिश्रित सोना। इसे 92% और 8% इसमें अनुपात में मिलाया जाता है, यानी 92% सोना और 8% केडमियम। जो केडमियम सोल्डरेट गहनों को व्यापक रूप से अगर हम बात करें तो kdm शॉर्ट में इसे कहा जाता है, तो इसे आप ध्यान में रख सकते हो। और कैरेट के बारे में मैंने इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको दे ही दी, उसे आपको अच्छे से समझना है। यहाँ पर अंत इस वीडियो का लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। जय हिंद, जय भारत।